Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हैं सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो कल फाउंडेशन का रिजल्ट था और फाउंडेशन का रिजल्ट बहुत अच्छा रहा। बहुत सारे बच्चे फाउंडेशन क्लियर करके और सीए इंटरमीडिएट में आए। और कल से हमारे पास बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं, बहुत सारे बच्चों के डाउट है कि सर एक बात बताइए, हमारा जो एग्जाम है वो कब आने वाला है? नवंबर 2023 में आप इंटरमीडिएट का एग्जाम देने वाले हैं। एक तो सबसे बड़ा डाउट ये आता है कि सर अभी जो बजट आया दो दिन पहले, जो निर्मला सीतारमन जी ने प्रेजेंट किया था budget, is that is applicable for your examination? Answer is no. ये जो भी बजट आया it is not applicable for your examination, वो आपके एग्जाम के लिए एप्लीकेबल नहीं है। वो मई एंड नवंबर 2024 में एग्जाम देंगे उनके लिए एप्लीकेबल है। एक सबसे बड़ा डाउट बच्चों के मन में ये आ रहा है कि सर हमारे लिए न्यू सिलेबस एप्लीकेबल होगा या एग्जिस्टिंग सिलेबस? एग्जिस्टिंग सिलेबस मतलब जो अभी तक चल रहा है, और आपने सुना था बीच में बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियो भरे पड़े हैं, एज वेल एज हमारी आईसीएआई ने भी बताया था in the month of the June 2022। So June 2022 से लेके अभी तक आपके सेवन एट मंथ हो चुके हैं, बट अभी तक इसको लेके क्लैरिटी नहीं है कि नवंबर 2023 के लिए न्यू सिलेबस रहेगा या ओल्ड सिलेबस रहेगा, मीन्स एग्जिस्टिंग सिलेबस रहेगा। न्यू सिलेबस थोड़ा ठीक लग रहा था बच्चों को क्योंकि उसमें सिक्स सब्जेक्ट ही पढ़ने पड़ते और छह सब्जेक्ट ही है न्यू सिलेबस में। तो क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है कि सर हम अब नवंबर 2023 के लिए प्रिपेयर करते हैं, क्या करें, नया सिलेबस आएगा या नहीं? मैं बताऊं, आज भी मेरी बात हुई, जो भी इंस्टीट्यूट में रिप्रेजेंट करते हैं काउंसिल मेंबर वगैरह, तो उनसे जो बात हुई उससे यही पता चल रहा है कि नवंबर 2023 के लिए 99.99% है वो एग्जिस्टिंग सिलेबस है, वो ही एप्लीकेबल होने वाला है। तो आप ज़्यादा वेट मत करिए, अब आप अपना प्रिपरेशन चालू कर दीजिए। और अगर मान लो 0.1% ऐसा होता है कि न्यू सिलेबस आ भी जाता है, वो पता चल जाएगा विद इन वन मंथ करके आ भी जाता है, तो उस पर्टिकुलर केस में आपको जो भी उसमें अमेंडेड चीज़ें रहेगी वो अमेंडेड लेक्चर आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। सो अभी आप अपना प्रिपरेशन चालू कर दीजिए, because एक बात बताओ, इंटरमीडिएट के लिए आपका टाइम बहुत कम है अभी आपके लिए। अभी आपका रिजल्ट आया है, आप नवंबर में एग्जाम देने वाले हैं और सिलेबस बहुत बड़ा है। अगर एट सब्जेक्ट है और एट सब्जेक्ट में आप देखोगे जैसे डी टी, I T T अलग अलग सब्जेक्ट है, मीन्स एक ही सब्जेक्ट हंड्रेड मार्क के लिए, बट डीटी अपने आप में वन फिफ्टी आवर्स का सब्जेक्ट है जिसको हमको पढ़ाने में वन फिफ्टी आवर्स लगता है। तो मैं आपको बोलूंगा आप अपना क्लास है वो चालू करिए और अभी आप जो है वो अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर लीजिए, because आपके पास बहुत ही कम टाइम है। और क्योंकि एक बात बताऊं ना, क्लास के बाद में आपका रिवीजन is must. आप जो टेस्ट पेपर वगैरह दोगे वो सबसे ज्यादा जरूरी है, तो आपको रिवीजन के लिए टाइम चाहिए, तो फटाफट आप अपना क्लासेस है वो आप कंप्लीट कर लीजिए। एक बहुत सारे बच्चों का ये डाउट आता है कि सर हमको फेस टू फेस क्लासेस लेना चाहिए क्योंकि आपकी सिटी में फेस टू फेस क्लासेस भी है, या फिर हमको सर पेन ड्राइव है, लाइव एट होम है या गूगल ड्राइव है उसके साथ में जाना चाहिए। एक बात बताओ, दोनों ही मोड के अपने अपने प्रोज एंड कॉन्स है। अगर मैं फेस टू फेस की बात करूं तो उसमें एक बेनिफिट ये रहता है कि आपका डिसिप्लिन मेंटेन रहता है। जब आप फेस टू फेस क्लास करने जाते हो, आप तीन घंटे अगर क्लास में बैठ रहे हो तो आपका डिसिप्लिन मेंटेन है, आप उस टाइम मोबाइल नहीं देख रहे हो, क्योंकि आपको वहाँ पे वॉच करने वाला प्रोफेसर रहता है, प्रोफेसर आपसे बात कर रहा है, तो उसमें आप मोबाइल वगैरह नहीं देखते हो, आप बड़े डिसिप्लिन थोड़ा मेंटेन करते हो जब आप फेस टू फेस जाते हो या फिर आप लाइव एट सेंटर जाके क्लास अटेंड करते हो। लेकिन फेस टू फेस के कुछ ड्रॉबैक्स अगर मैं कॉन्स बोलूँगा तो उसमें ऑब्वियसली आपका बड़ा टाइम कंज्यूमिंग, आपको ट्रैवलिंग टाइम जाता है। उसके साथ साथ में फेस टू फेस क्लासेस में बहुत सारे बच्चे ऐसा भी बोलते हैं कि लास्ट में क्या होता है, इनिशियल टॉपिक में तो बहुत अच्छे से पढ़ा लिया जाता है, बहुत अच्छे से टाइम दिया जाता है, बट लास्ट लास्ट वाले टॉपिक है वो भगा दिए जाते हैं क्योंकि पर्टिकुलर डेट पे सिलेबस कंप्लीट करना रहता है। तो लास्ट वाले जो टॉपिक रहते हैं, जैसे मैं डीटी की बात करूँ तो डीटी में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहते हैं जो लास्ट में ही आते हैं, लाइक टीडीएस, टीसीएस है, एडवांस टैक्स है, जो एग्जाम में अच्छा खासा वेटेज कवर करते हैं और वो टॉपिक जो है कि वो भगा दिए जाते हैं, ऐसा भी रहता है। तो आप लोग फेस टू फेस या फिर आपको लाइव एट होम या पीडी जीडी कौन सा लेना चाहिए ये आपके ऊपर है। आपको पूरा एनालाइज करना चाहिए, आपको अपने फ्रेंड्स से बात करना चाहिए और उसके बाद में आपको कोई भी क्लास है वो लेना चाहिए। बट एक कंडीशन है कि अगर आप पीडी जीडी लेते हैं तो उस पर्टिकुलर केस में आपको बड़ा डिसिप्लिन रहना पड़ेगा। डिसिप्लिन रहना पड़ेगा, जैसे जो लेक्चर है थ्री आवर्स का उसको थ्री आवर्स में ही आपको कंप्लीट करना है, उसके बाद उसका होमवर्क भी करना है। और पीडीजीडी का एक बेनिफिट ये है कि आप इंडिया की जो बेस्ट फैकल्टीज है उनसे आप पढ़ सकते हैं, उनसे आप स्टडी कर सकते हैं। और जो लोग डिसिप्लिन रहते हैं, जो लोग कंसिस्टेंट रहते हैं, क्योंकि क्या होता है ना, देखो अल्टीमेटली आपको पढ़ना लास्ट के ढाई महीने, आपको एटलीस्ट ढाई महीने है वो आपको सेल्फ स्टडी करना रहेगा, तो आप उससे पहले पहले क्लास कंप्लीट कर लीजिए और उसके बाद आप सेल्फ स्टडी कर लीजिए। और मैं बताऊँ, जितने भी बच्चों से मैं इंटरव्यू लेता हूँ जो ऑल इंडिया रैंक लाते हैं, और मैं आपको लास्ट के जो तीन एग्जाम हुए उसमें मैं ऑल इंडिया के जो रैंक वन था, three ranker, one is the Arjun Mehra, he was my student and he score all India rank one, Rajan Kabra, and अभी जो जस्ट रिजल्ट आया था that is Diksha Goyal, she was the all India rank one. So ये तीनों स्टूडेंट मेरे ऑल इंडिया रैंक वन थे। और मैं बता दूँ तीनों की एक क्वालिटी है कि बड़े कंसिस्टेंट थे और बड़े सीरियस थे अपनी स्टडी को लेके। उन्होंने लाइक उन्होंने प्लान किया कि ये कंप्लीट करना है, वो कंप्लीट किया, उसके बाद उन्होंने सेल्फ स्टडी की, उसके बाद उन्होंने टेस्ट लिखे, पेपर लिखे और बड़े कंसिस्टेंट रहते थे। और मैं बता दूँ ये तीनों ही बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने गूगल ड्राइव पेन ड्राइव से पढ़ाई की। But Google drive pen drive में आपको डिसिप्लिन, और अब तो आपको रहना पड़ेगा ना, अब आप बड़े हो गए, अब आप थोड़ी फाउंडेशन के बच्चे हो, अब आप इंटरमीडिएट में आ गए, तो आपको बड़ा सीरियस होना पड़ेगा अपनी लाइफ को लेके, बड़ा सिंसियर होना पड़ेगा अपनी लाइफ को लेके, और उसके साथ में आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी। So it is completely your choice, आप ले सकते हैं, आप गूगल ड्राइव ले सकते हैं, बट आपको वही है कि आपने जो टा-, टारगेट रखा है कि मुझे 50 डेज में ये दो सब्जेक्ट कंप्लीट करने हैं, you have to complete that two subject करके, ठीक है। चलिए उसके बाद में मैं आपको बता दूं हमारे कौन-कौन से बैचेस आने वाले हैं। तो हमारे बैचेस में अभी ग्रुप वन के लिए एक जो डिसिप्लिन रहता है ना, उसको देखते हुए मैंने क्या किया है कि मैंने इस बार कुछ बैचेस ऐसे डाले हैं जो प्री रिकॉर्डेड है बट आपके पास में अभी चलेंगे, वो स्ट्रीमिंग होगा, लाइव रहेगा करके, ठीक है, जिसको मैं लाइव गाइडेंस बैच बोलूंगा। तो मैंने क्या किया है, अभी जो थर्टींथ है, थर्टीन फेब से एक मॉर्निंग में बैच चालू हो रहा है, that is eight to eleven DT का बैच चालू हो रहा है। और डीटी का जो बैच चालू हो रहा है, सर क्या ये लाइव रहेगा? आंसर इज नो, मतलब लाइव रहेगा आपके पास, बट उसमें अभी मैं नहीं रहूंगा लाइव, क्योंकि मैंने अभी लास्ट मंथ ये रिकॉर्ड किया है और लास्ट मंथ रिकॉर्ड किया है डीटी में मई और नवंबर 2023 में कोई भी चेंजेस नहीं आता है, तो वही वाला बैच है वो आपके पास में प्री रिकॉर्डेड आएगा, मीन्स लाइव रहेगा। आप एट टू इलेवन तक है, आप अपना लैपटॉप या मोबाइल पे आप मुझे देख पाएंगे। और मैंने, मैं क्या करूंगा, एवरी वीक में आपके साथ में कनेक्ट होऊंगा, जब मैं आपको मिलूंगा और आपके साथ में बात करूंगा और आपके जितने भी डाउट्स रहेंगे उस वीक के कि सर इस टॉपिक में हमको ये डाउट है, आपकी प्लानिंग कैसे चल रही है, उसके बारे में हम बात करेंगे। एवरी वीक को मैं क्या करूंगा, जैसे फाइव लेक्चर हो गए फ्राइडे तक, सैटरडे को मैं आपके साथ में आऊंगा और आपसे मैं बात करूंगा कि कैसे चल रहा है, क्या चल रहा है, आपके जितनी भी क्वेरीज है उसको मैं रिजॉल्व करूंगा। तो आप ये डीटी वाला बैच ऑप्ट कर सकते हैं जो कि थर्टीन से चालू हो रहा है। ये लाइव एट होम है, मीन्स आप घर पे बैठे बैठे देख सकते हैं, एज वेल एज आप सेंटर्स पे जाके भी देख सकते हैं। तो हमारे कुछ सेंटर्स हैं, उन सेंटर्स पे जाके आप देख सकते हैं। तो आप अपनी सिटी में बात करेंगे, जो हमारी पेन ड्राइव गूगल ड्राइव बेचते हैं वही लोग सेंटर चलाते हैं, तो वहां पे भी आप ये डीटी वाला बैच देख सकते हैं। उसके साथ में देखिए, आपने एट से लेके और इलेवन तक अगर आप डीटी देखते हैं थर्टीन से, तो थर्टीन से ही एक लाइव एट होम बैच होने वाला है, जो we smart की फैकल्टी है, Shubham Singhal sir. Shubham Singhal sir बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, तो उनका बैच होने वाला है लॉ का। तो वो लॉ का बैच आप दो घंटे के लिए ले लीजिए। तो आपने क्या किया कि eight to eleven DT attend कर लिया और हर सैटरडे मैं आपके पास आऊंगा, आपके डाउट वगैरह रिजॉल्व कर दूंगा। उसके बाद आप इलेवन फिफ्टी से ले फिफ्टीन से लेकर और वन फिफ्टीन तक उनका पूरा हंड्रेड परसेंट लाइव बैच है, वो लाइव बैच आप अटेंड कर सकते हैं शुभम सिंघल सर का लॉ का। उसके बाद में टू से लेके फाइव तक आप जुबेर सर का अकाउंट का बैच अटेंड कर सकते हैं। और मैं बताऊं, जुबेर सर से तो आप पढ़े होंगे फाउंडेशन में, because बहुत सारे बच्चे ऐसे जिन्होंने फाउंडेशन में जुबेर सर के रिवीजन लेक्चर है, अमेंडमेंट लेक्चर है, वो देखे होंगे। और कल उनके जो मैं रिजल्ट देखे उसमें बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अकाउंट्स में 90 प्लस स्कोर किया इन द फाउंडेशन. और मैं आपको बोल सकता हूँ, he is a very good faculty for the accounts. आप ब्लाइंडली है वो बिलीव कर सकते हैं और उनके लेक्चर्स है वो आप देख सकते हैं। और जुबेर सर का टू से लेके फाइव ओ क्लॉक तक का थर्टीन से ही बैच होगा और ये भी आपका प्री रिकॉर्डेड रहेगा बट लाइव गाइडेंस रहेगा। मीन्स आपका बैच है वो उसी टाइम पे चलेगा, but every week Zubair sir आपके साथ में आके और जूम सेशन लेंगे या फिर डायरेक्टली जो आपका सेशन चल रहा है उसमें आपसे आके मिलेंगे और आपके जितने भी डाउट्स है वो डाउट्स को रिजॉल्व करेंगे। तो अभी आप इनिशियली ये तीन अगर लाइव बैच लेना चाहते हैं तो वो लाइव ले सकते हैं, लाइव गाइडेंस बैच या फिर लाइव बैच। अब एक और चीज समझना, सर जैसे ही यहाँ पे डीटी कंप्लीट हो जाता है उसके बाद में आपका डीटी जो है वो डीटी के टोटल 53 लेक्चर्स रहेंगे और 53 लेक्चर्स में डीटी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आप आईडीटी चालू करेंगे और आईडीटी अप्रॉक्स 21 अप्रैल से एक विशाल सर है वी स्मार्ट से, उनका बैच आने वाला है and that is the live at home as well as live at centre करके आप सेंटर पे भी देख सकते हैं, लाइव एट होम भी देख सकते हैं और वो 100% लाइव बैच रहेगा। तो ये तो उनकी बात होगी जिनको थोड़ा डिसिप्लिन को लेके इशू होता है कि सर हमको उसी टाइम पे देखना है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो उस टाइम पे नहीं दे, लाइक उनको डिसिप्लिन चाहिए होता है। तो डिसिप्लिन वालों के लिए ये वाले जो बैचेस है ये बैचेस आप ले सकते हैं। उसके बाद में कॉस्टिंग के लिए संकल्प सर का बैच है और संकल्प सर का बैच है वो प्री रिकॉर्डेड है, वो आप देख सकते हैं। लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं सर हम हमारे हिसाब से क्लासेस ले लेते हैं और हम जीडी पीडी हमारी मर्जी से देखना चाहते हैं। तो मैं बताऊं, हमारी वेबसाइट है Bhanwar Borana dot com as well as B B virtuals dot com, उस पर आपको मिल जाएंगे बहुत सारे फैकल्टीज के लेक्चर और अच्छी फैकल्टीज है। अकाउंट्स में जुबेर सर के आपको मिलेंगे, लॉ में आप अभिषेक बंसल सर है, शुभम सिंगल सर है, एज वेल एज सिद्धेश सर का एक बैच आने वाला है in the month of the March, तो उनका मिलेगा। डीटी में आपको मेरा बैच मिलेगा करके, ठीक है, और जीडी भी मिल जाएगा, पीडी भी मिल जाएगा। अभी लेटेस्ट रिकॉर्डेड है, कोई भी अमेंडमेंट नहीं है फॉर द नवंबर 2023 एग्जामिनेशन। उसके बाद आईडीटी में आपको राजकुमार सर है, राजकुमार सर के साथ कॉम्बो मिलेगा डीटी में, एज वेल एज द आपको लाइक विशाल सर के साथ कॉम्बो है वो आपको मिल जाएगा। कॉस्टिंग में संकल्प सर आपको मिलेंगे और इनके जो बैचेस है, लेक्चर्स है, वो आपको वेबसाइट पे मिल जाएंगे करके, ठीक है। तो मैं तो आपको यही बोलूंगा इंटरमीडिएट वालों को कि देखो इंटरमीडिएट वालों, अभी तुम इंटरमीडिएट में आ चुके हो तो बचपना अभी छोड़ दो और अभी सीरियसली पढ़ाई में लग जाओ। बिकॉज इंटरमीडिएट एक ऐसा एग्जाम होता है ना, मुझे ये लगता है कि इसमें अगर आपने एट मंथ नाइन मंथ जो आपके पास टाइम है, इसमें अगर आपने हंड्रेड परसेंट दे दिया ना तो सच में आपकी लाइफ बन जाएगी। बिकॉज इंटरमीडिएट जैसे ही आप क्लियर कर लेते हो फिर आपको फाइनल के लिए काफ़ी टाइम मिलता है। फाइनल के लिए आपको टाइम मिलता है लाइक दो साल मिलेंगे जिसमें अपने को फाइनल प्रिपेयर करना है और फाइनल देना है। अच्छा खासा टाइम मिलेगा, अच्छी फर्म में आर्टिकलशिप करेंगे, बहुत मजा आने वाला है इन फ्यूचर में सीए में। और ये जर्नी को आपको एंजॉय करना है, जो आप पढ़ाई करने वाले हैं इसको एंजॉय करना है। आप खुश रहिए और खुश रह के और आप पढ़ते रहिए, आप इजीली जो है वो अपने गोल को अचीव कर सकते हैं। तो जस्ट ये छोटा सा आज एक वीडियो था और ये वीडियो आप सब लोगों के लिए था जिससे कि बहुत सारे बच्चों के मेरे पास मैसेज आ रहे थे, तो उनको मैं बता दूं। और डोंट वरी अबाउट दैट, ये जितने भी लेक्चर है वो लेटेस्ट रिकॉर्डेड लेक्चर है, तो आप अभी ले सकते हैं, इसका कोई दिक्कत नहीं है। एक और चीज़, अगर मान लो आपको हो सकता है इसमें से दो ही सब्जेक्ट चाहिए कि सर मुझे इसमें D T I T T का कॉम्बो के साथ मुझे लॉ का कॉम्बो ही चाहिए, तो आप हमारे ऑफिस की वेबसाइट जो है B B virtuals dot com as well as Bhanwar Borana dot com, उस पर आप कॉल कर सकते हैं और वहाँ से आप जो है उनसे बात कर सकते हैं और डिस्काउंट वगैरह जो है वो आपको बता देंगे और आप ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है। So guys, thanks a lot people to all intermediate student, welcome to the intermediate. और अब आपको अच्छे से पढ़ाई करनी है, खुश रह के पढ़ाई करनी है।
बिकॉज जब तक आप खुश रह के पढ़ाई करोगे ना, आपने देखो फाउंडेशन में ये रियलाइज किया होगा कि जब आप खुश रह के पढ़ते हो आपके फटाफट क्वेश्चन के सॉल्यूशन मिलते जाते हैं। बट अगर आप लाइक इतना कॉन्फिडेंट नहीं हो या थोड़ा ऐसे मतलब लो फील कर रहे हो तो आपको पता है जब डर जाते हो तो उस केस में आपके सॉल्यूशन नहीं मिलते हैं। तो that is the one reason कि भाई आपको हमेशा खुश रहना है, पॉजिटिव रहना है और करना है, और हमेशा अपने आप को बोलना है ऑल इज वेल, यस करना है, फर्स्ट अटेम्प्ट में करना है। और मैं बता दूं इंटरमीडिएट के लिए जो आपका फर्स्ट अटेम्प्ट है that is the best attempt, और बेस्ट मतलब बेस्ट है आपकी लाइफ में, क्योंकि आपके ऊपर कोई प्रेशर नहीं है, कुछ भी नहीं है। आप फटाफट ये टारगेट करिए कि पहले आप फर्स्ट ग्रुप है उसकी क्लासेस कंप्लीट कर दीजिए, फिर आप सेकंड ग्रुप की क्लासेस ले लीजिए, और सेकंड ग्रुप की क्लास लेने के बाद हमेशा आपका ये टारगेट होना चाहिए कि एटलीस्ट आपको टू एंड हाफ मंथ है, टू एंड हाफ मंथ या थ्री मंथ है, वो आपको सेल्फ स्टडी के लिए मिलने चाहिए। बिकॉज एक बात बताऊं, ये जो रैंकर वगैरह जो मैं बता रहा हूं इनमें इनका पूरा रोल है। हमारा रोल क्या है, हमने उनको गाइड किया, हमने उनको पढ़ाया, बट अल्टीमेटली आपका जो हंड्रेड परसेंट है वो होना चाहिए, आपका रोल है वो सबसे ज्यादा रहता है। तो आप जो है वो पढ़ाई करिए और बड़ा सीरियसली पढ़ाई करिए, ठीक है। चलिए, thanks a lot people, that's enough for today from my side. और मिलते हैं अपन इस बैच में जो थर्टीन फेब से चालू हो रहा है। ये प्री रिकॉर्डेड रहेगा, बट एवरी वीकेंड मैं आपसे आऊंगा, आपसे बात करूंगा, आपसे मिलूंगा और आप अपन बात करेंगे कि आपका कैसा प्रिपरेशन चल रहा है, आपके जो भी डाउट्स है वो आप मुझे पूछ सकते हो उस बैच में। Thanks a lot people.